आज पेश हुए बजट की आज वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने कोरोना काल का पहला बजट पेश किया। बजट में नौकरी पेशा लोगों के लिए इनकम टैक्स में कोई बदलाव नहीं किया गया है। हालाँकि 75 साल और उससे ज्यादा उम्र के बुजुर्गों को पेंशन और ब्याज से होने वाली आय पर इनकम टैक्स रिटर्न देने से छूट दी गई है। कोरोना काल के पहले बजट में वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने स्वास्थ्य को मूल मंत्र बताया और स्वास्थ्य सुविधाएँ बढ़ाने के लिए इस सेक्टर के फंड में एक प्रतिशत का इजाफा किया है। इस दशक के पहले बजट में वित्त मंत्री ने कई सेक्टरों को सौगात दी तो कुछ को निराश भी किया है। वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर और कोरोना वैक्सीन समेत केंद्र सरकार की कई योजनाओं को आगे बढ़ाने के लिए फंड का ऐलान किया है। बजट में रेलवे को एक लाख करोड़ से ज्यादा का बजट देने का ऐलान किया गया, जबकि आत्मनिर्भर भारत को करीब दो लाख करोड़, स्वास्थ्य मिशन को दो लाख चौबीस हजार करोड़, कोरोना वैक्सीन के लिए पैंतीस हजार करोड़, स्वस्थ भारत मिशन के लिए, स्वच्छ भारत मिशन के लिए एक लाख बयालीस हजार करोड़ और जल जीवन मिशन के लिए दो लाख सत्तासी हजार करोड़ का बजट देने का ऐलान किया गया। तो इन छह तस्वीरों में आपको एक बात बता रहे हैं कि किस तरह की रूपरेखा इस बार पेश हुए बजट में नजर आई। प्रधानमंत्री ने बजट को देश की तरक्की की रफ्तार बढ़ाने वाला बताया और कहा कि बजट के दिल में गाँव और किसान है।
इस बजट में जिस तरह से रिसर्च एंड इनोवेशन इकोसिस्टम पर बल दिया गया है, जो प्रावधान किए गए हैं, उनसे हमारे युवाओं को ताकत मिलेगी। महिलाओं का जीवन आसान बनाने के लिए उनके स्वास्थ्य, स्वच्छता, पोषण, शुद्ध जल और अवसरों की समानता, इस पर इस बजट में विशेष बल दिया गया है। बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च में अभूतपूर्व वृद्धि के साथ साथ कई व्यवस्थागत सुधार किए गए हैं, जिसका बहुत बड़ा फायदा देश में ग्रोथ और जॉब क्रिएशन, रोजगार के लिए बहुत लाभ होगा। देश में एग्रीकल्चर सेक्टर को मजबूती देने के लिए, किसानों की आय बढ़ाने के लिए इस पर बजट में बहुत जोर दिया गया है, कई प्रावधान किए गए हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर में किसानों को और आसानी से और ज्यादा ऋण मिल सकेगा। देश की मंडियों को यानी एपीएमसी को और मजबूत करने के लिए, सशक्त करने के लिए एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से मदद का प्रावधान किया गया है। ये सब निर्णय ये दिखाते हैं कि इस बजट के दिल में गाँव है, हमारे किसान हैं।
एमएसएमई सेक्टर को गति देने के लिए, रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए इस बार एमएसएमई सेक्टर का बजट भी पिछले साल की तुलना में दो गुना से ज्यादा कर दिया गया है। साथियों, ये बजट आत्मनिर्भरता के उस रास्ते को लेकर आगे बढ़ा है जिसमें देश के हर नागरिक की प्रगति शामिल है। ये बजट इस दशक की शुरुआत की एक मजबूत नींव रखने वाला बजट है। सभी देशवासियों को आत्मनिर्भर भारत के इस महत्वपूर्ण बजट के लिए मैं बहुत-बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ।
और केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने बजट पर सवाल उठाने वाले विपक्षी नेताओं पर पलटवार किया। उन्होंने कहा कि इस बजट में किसानों समेत सभी वर्गों के विकास पर ध्यान दिया गया है।
किस तरीके से इस बजट में किसानों के मुद्दे को एड्रेस किया गया है?
देखिए, पहले आप एक बात समझिए कि तीनों किसान कानून तो किसानों के पक्ष में है, लेकिन इससे पूर्व क्या किसानों के लिए काम नहीं हुआ क्या? कोरोना काल में 27 लाख करोड़ रुपए का पैकेज आज निर्मला जी ने बताया ना, जो तीन तीन आत्मनिर्भर भारत के पैकेज आए, लगभग आपके दो लाख छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का जो प्रधानमंत्री ग्रामीण योजना थी, किसानों के लिए डिजिटल पेमेंट हो रहा था, माताओं को फ्री गैस मिल रहा था, 80 करोड़ लोगों को खाना दिया जा रहा था। और आज के उसमें क्या है, आज उसमें आप देखेंगे तो किसानों के लिए स्वामित्व स्कीम की बात की घोषणा हुई है कि नहीं। एक हमारा ई नैम मंडी है जिसमें लगभग एक हज़ार मंडियां हैं, आज का एक हज़ार मंडियां और जुड़ेंगी, बटन दबाकर अपना माल बेचो। आज बिहार में औरंगाबाद में स्ट्रॉबेरी की खेती होती है, हमारे किशनगंज में खेती होती है पाइनएप्पल की। आप जाइए बुलंदशहर में, वहाँ सैकड़ों गांव में किसान ऑस्ट्रेलिया के उगाते हैं गाजर और दस गुना चौगुना अधिक पैसे कमाते हैं। तो उनको ये डिजिटल मंच बहुत सहयोग करेगा।
और कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि बजट में सिर्फ उन्हीं राज्यों पर ध्यान दिया गया जिन राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। उन्होंने कहा कि इस बजट में गरीबों के लिए कुछ भी नहीं है।
खड़गे जी हैं। खड़गे जी, जिस तरह का बजट पेश हुआ है, सरकार कह रही है दिशा और दशा बदल देगा देश का ये बजट।
नहीं, ऐसे तो जुमले उनके पास बहुत है, दिशा बदलेगा, देश को मजबूत बनाएँगे, लेकिन इसमें कोई डिफेंस के लिए उन्होंने क्या पैसा रखा वो तो नहीं बताया। और जो चार स्टेट में इलेक्शन को जाना है वहाँ पर तीन लाख बीस हजार करोड़ रुपए उन्होंने रखा है। यह अच्छी बात है, किसी राज्य को पैसा देना डेवलपमेंट के लिए हम वेलकम करते हैं, लेकिन कब किस वक्त चुनाव है, अब चुनाव सामने रखकर उन्होंने चार स्टेट को तीन लाख बीस हजार करोड़ रखा है। उसी ढंग से वेस्ट बंगाल और आसाम को भी सेपरेट पैसे उन्होंने दिए हैं। तो ये क्या दर्शाता है, चुनाव के दृष्टि से अनाउंस करना और बाकी के वक्त उन स्टेट को याद भी नहीं करते।
तो कांग्रेस पार्टी चुनावी राज्यों पर मेहरबानी का इल्जाम लगा रही है। इस।